तेजस्वी बाबू पहले अतीक जी के बारे में बोलते हैं और उसके बाद उनको लाज लग जाता है, या कहिए कि उनकी टीम को शर्म आ जाती है। और तब क्या होता है तो तेजस्वी यादव पहले जब मीडिया में बोल रहे थे तब वो कहते हैं कि अतीक जी का नहीं बल्कि कानून का जनाजा निकला। अब होता क्या है कि जब राष्ट्रीय जनता दल उस वीडियो को डालती है तो तेजस्वी यादव को शायद अतीक जी बोलकर लाज लग गया, शर्म आ गई, तो राष्ट्रीय जनता दल बड़ी सफाई से उस वीडियो में से जो जी था उसको काटकर अलग कर देती है और तब वो हो जाता है कि अतीक का नहीं बल्कि कानून का निकला है जनाजा। जबकि तेजस्वी बोलते क्या है तो अतीक जी का नहीं बल्कि कानून का निकला है जनाजा। अब ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि तेजस्वी बोलते वक्त तो कहते हैं कि अतीक जी, लेकिन जब उस वीडियो को डाला जाता है तब उस वक्त पर शर्म आ जाती है और जी शब्द को काट दिया जाता है। आगे इसी पर हम चर्चा करेंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। हमने तेजस्वी यादव का एक रॉ फुटेज देखा। रॉ फुटेज का मतलब कि एकदम जो रिकॉर्डेड मोबाइल से होता है, उसमें तेजस्वी क्या कह रहे हैं, तो उसमें तेजस्वी सेम इसी लाइन को कह रहे हैं कि अतीक जी का नहीं कानून का जनाजा निकला। इसके बाद हम राष्ट्रीय जनता दल के Facebook पेज को खोलते हैं। अब राष्ट्रीय जनता दल ने इस वीडियो को डाला है। इस वीडियो को डालते वक्त बड़ी सफाई से जो तेजस्वी ने कहा था कि अतीक जी का नहीं, तो उसमें से जी को काट दिया गया, जी को काट कर अलग कर दिया गया। अब सवाल यही है कि आखिरकार तेजस्वी जब बोल रहे थे तब उनको जी बोलने में कोई परहेज नहीं था, तब उनको जी बोलने से कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन बाद में ऐसी क्या दिक्कत हो गई? बात यह भी है कि क्या atiq ahmed को जी बोलकर तेजस्वी यादव को शर्म आ गई, राष्ट्रीय जनता दल को शर्म आ गई, लाज लग गया उनको कि आखिरकार अतीक को तेजस्वी ने जी कह दिया है तो इसका कहीं गलत संदेश ना चला जाए, और इसके कारण जी को काटकर हटा दिया गया वीडियो से। अब राष्ट्रीय जनता दल जब उस वीडियो को डालती है तो लिखती भी है कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का जनाजा निकल गया है, सजा देने के लिए कानून, संविधान और न्यायालय है। हमारे देश में प्रधानमंत्री तक की हत्या हुई है पर दोषियों को सजा न्यायालय ने ही दिया है। श्री तेजस्वी यादव जी। अब तेजस्वी यादव बोलते तो ठीक यही बात है, लेकिन उसमें अतीक के नाम के साथ वे कहते हैं अतीक जी, और जब वीडियो डाला जाता है तब अतीक के नाम के साथ का जो जी था उस जी को काट कर राष्ट्रीय जनता दल या तेजस्वी यादव की टीम अलग कर देती है। और इसी बात को लेकर के हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या जी कहकर तेजस्वी ने गलती कर दी, उनको लगा कि हाँ इस mafia atiq ahmed को अतीक जी कहकर संबोधित नहीं करना चाहिए था और उन्होंने गलती से अतीक जी बोल दिया, और गलती से बोल दिया तभी तो इतनी मेहनत करके वीडियो से जी शब्द को काटा गया।
फिलहाल atiq ahmed को लेकर सवाल वाकई में तेजस्वी जो उठा रहे हैं वो सवाल उठना भी चाहिए कि पुलिस कस्टडी में atiq ahmed को जाकर किसी ने खत्म कर दिया, तीन लड़के जाकर के उनको उसको खत्म कर देते हैं और इसको लेकर के निश्चित तौर पर सवाल उठना चाहिए। लेकिन अतीक के नाम के साथ जी लगाने के बाद तेजस्वी यादव फिर उस जी शब्द को हटवा क्यों लेते हैं? तेजस्वी यादव को उस जी शब्द से दिक्कत क्या हो जाती है कि जब वीडियो आरजेडी डालती है तब उसमें से जी शब्द को गायब कर दिया जाता है और atiq ahmed के बारे में तेजस्वी जो कहते हैं उसमें से जी को डिलीट कर दिया जाता है। फिलहाल atiq ahmed को लेकर सवाल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर तेजस्वी यादव तक उठा रहे हैं, तमाम नेता उठा रहे हैं, तमाम लोग उठा रहे हैं। सवाल होना भी चाहिए कि पुलिस कस्टडी में किसी भी आदमी को, चाहे वो माफिया हो चाहे आम आदमी हो, उसके पास तीन नवयुवक लड़के जाकर के उसको खत्म कर देते हैं, जहां पर यूपी एसटीएफ एकदम दल बल के साथ हाई सिक्योरिटी उस समय दे रही थी, उसके बावजूद ये सब कुछ हो गया। तो सवाल इस पर होना चाहिए। लेकिन अतीक को जी कहकर क्या तेजस्वी को लगा कि हम फंस जाएंगे और इसके लिए जी को उन्होंने बाद में कटवा दिया, यह अपने आप में बड़ा सवाल है। बाकी atiq ahmed को अतीक जी तेजस्वी यादव का कहना, बाद में उसको फिर डिलीट करवा देना, आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया और अपडेट निकल कर सामने आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम जानकारी के लिए आप जनता के साथ बने रहिएगा। वीडियो फिलहाल यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।